नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। एक बहुत बड़ा मौका आप सभी के लिए है बच्चों, और उसके संदर्भ में मैं आपको थोड़ा सा लेट वीडियो बना रहा हूं, बट जो बना रहा हूं वीडियो बहुत ही सोची समझी रणनीति के साथ, बहुत ही ऑप्टिमाइज्ड वे में आपको क्या करना चाहिए, किस प्रकार से इस परीक्षा की तैयारी करनी चाहिए और किस प्रकार से हमें इसमें सिलेक्शन लेना है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुने हो, CSIR में जो 444 पद गेस्टेड ऑफिसर SO और फिर उससे एक पद नीचे ASO के लिए जो लेवल 8 लेवल सेम, अ, 7 की वैकेंसी, जो सैलरी आपकी बहुत बेहतरीन, एक रेपुटेटेड जॉब, मतलब आप बोल सकते हो कि इससे बेहतरीन जॉब कुछ नहीं हो सकती। एक सिविल, अ, कैडर की जॉब है, आप बोल सकते हो एक I S P C S level की जॉब है और बहुत ही बेहतरीन, जिसमें आपको बिना डिस्क्रिप्टिव दिए, बिना आपको रिटर्न दिए, बिना बहुत ज्यादा मेहनत के आप इस वैकेंसी में अपने हाथ आजमा सकते हो। और अगर आप एक रेगुलर वैकेंसीज की तैयारी करते आ रहे हो तो इसमें थोड़ा सा एफर्ट पुट करके इसे आप कर सकते हो और इसका पेपर भी आपको बहुत जल्दी होने वाला है। यदि आप चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, लास्ट तक वीडियो देखिएगा, पसंद आए तो उसे लाइक भी करिएगा और अपने जो बोल सकते हैं कि जो हमारे क्वेश्चंस होंगे उनका जवाब भी आप जरूर दीजिएगा। एक बार हम लोग स्टार्ट करते हैं। CSIR में SO सेक्शन ऑफिसर और असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की जॉब है। ओवरऑल 444 पद है। 2013 में ये वैकेंसी निकली थी, 10 साल बाद। अच्छा, कुछ अगर देखा जाए तो कुछ वैकेंसीज आपके लिए लगभग 10 साल बाद ही आ रही हैं और ऐसा लग रहा है ईश्वर अब आपके लिए वो 10 साल बाद फिर से एक समय बदला है और आप इसमें नौकरी ले ही लोगे। मैं खासकर मेरा इशारा एपीएस वाले बच्चों की तरफ है, और भी बहुत सारे हैं जो आप कर सकते हो। इसमें Age क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, सिलेबस क्या है, पैटर्न इसका क्या है और सबसे जरूरत है कि एग्जाम डेट क्या है। एक एक चीज के बारे में बहुत डिटेल में हम लोग पढ़ने वाले हैं। CSIR की तरफ से है, आपको CSIR के बारे में बताने का कोई इसमें औचित्य नहीं है। Council of scientific and industrial research, इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव की जॉब है। जनरली इसमें साइंटिस्ट लोग होते हैं, बट किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को एक एडमिनिस्ट्रेटर चाहिए होता है जो एडमिनिस्ट्रेशन कर सके, जो उस ऑर्गेनाइजेशन को चला पाए, और उस एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा SO और ASO बनेगा। और उसके लिए ये 2023 की पहली वैकेंसी जो 444 पद के लिए है, जिसका फॉर्म आपका 8 तारीख से स्टार्ट हो चुका है, 8/12 से फॉर्म भर दीजिए, क्योंकि फॉर्म फीस जीरो है महिलाओं के लिए, कैटेगरीज के लिए जैसे एससी एसटी इन सब के लिए। केवल जनरल और बोल सकते हो कि जो एडब्ल्यूएस बच्चे उनके लिए केवल 500 रुपए आगे मैं आपको दिखाऊंगा। लास्ट डेट जो है बच्चों ये आपके लिए जरूरी है, ये आपका 12/1/2024 है। पूरा पूरा देखा जाए तो लगभग एक महीने का समय दिया गया है फॉर्म भरने का। और एग्जाम जो टेंटेटिव है स्टेज 1 का, क्योंकि ये 3 स्टेज में एग्जाम होगा, वो फरवरी 2024 में किया गया है। फरवरी में ज्यादा चांसेस है लास्ट वीक तक जाएगा, तो आपके पास दिसंबर, जनवरी और फरवरी अप्रॉक्स में तीन महीने समय मिलने वाले हैं। ये टेंटेटिव है, आगे पीछे बढ़ भी सकता है। साथ में स्टेज वन और स्टेज टू का जो पेपर है, स्टेज टू में डिस्क्रिप्टिव होगा जिसमें एसे राइटिंग, प्रिसाइज राइटिंग या फिर आपका सीपीटी टेस्ट होगा, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है, उसके बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। खास कुछ नहीं है एएसओ वालों के लिए, वो भी केवल क्वालिफाइंग है, केवल एसओ वालों के लिए इंटरव्यू जो है वो आपका यहाँ पे होगा, ठीक है। दूसरी बात यह है स्टेज वन में जो पेपर वन और पेपर टू होगा वो आपको मैं दिखाता हूं, वो सेम डेज भी हो सकता है या एक दो दिन का या पाँच चार पांच दिन का गैप देके भी हो सकता है। ये CSIR जैसे डिसाइड करेगी, जैसे टोटल नंबर ऑफ फॉर्म आएंगे, किस मोड में वो पेपर कराते हैं, इस पर डिपेंड करेगा। अभी इन्होंने ये भी नहीं बताया है कि ऑनलाइन पेपर होगा या ऑफलाइन पेपर होगा, ज्यादा चांसेस है कि ऑफलाइन पेपर हो। फिर भी हम इसे देख लेते हैं, CSIR ही कराएगा, इसके लिए कोई अलग से एजेंसीज नहीं आएंगी। Details of the vacancy position क्या है, यहाँ पे ग्रुप बी का पोस्ट है, गेस्टेड ऑफिसर है, ये ध्यान दीजिएगा। और गेस्टेड ऑफिसर में पे लेवल आठ का है, सेल वन, जो आ, इनका बेसिक पे स्टार्ट होता है सैंतालीस छह सौ से लेके एक लाख इक्यावन हजार सौ तक। और अगर देखा जाए तो एएसओ का भी पे लेवल सेवन, मतलब सेवन और एट, इसका जस्ट एक प्रमोशन एसओ ही बनता है, बट दोनों एक साथ इन्होंने किया है। और केवल आपका केवल एक ग्रेजुएशन चाहिए, सबसे अच्छी बात है एलिजिबिलिटी जो है इसमें केवल आप ग्रेजुएट हो, आप बीए हो, बीटेक हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, जो भी हो, आपके पास एक ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। आप क्या कर सकते हो, इस फॉर्म को भर सकते हो। सबसे अच्छी बात है कि जो एज है वो जनरल ओपन कैटेगरी के लिए मैक्सिमम थर्टी थ्री रखी गई है, तो बहुत सारे बच्चे एलिजिबल भी यहाँ पे हो जाते हैं तैयारी वाले। एक लंबा एज लिमिट होता है, मिनिमम अट्ठारह साल होना चाहिए, हालांकि आपका ग्रेजुएशन पूरा होना चाहिए मिनिमम, इन्होंने ऐसा कुछ लिख नहीं रखा है नोटिफिकेशन में। इसके बाद भी रिलैक्सेशन जैसे एससी, एसटी, ओबीसी सब में क्या है, तीन साल पांच साल जैसे गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है, ओबीसी के लिए तीन साल, एससी एसटी के लिए पांच साल, और इसके बाद एक्स सर्विसमैन है उनके लिए दस साल। अगर हॉरिजॉन्टल भी है कोई एक्स सर्विसमैन बोल सकते हो एससी में तो पंद्रह साल, अगर कोई CSIR का ही एम्प्लॉय है तो उसकी भी पांच साल अलग से अतिरिक्त यहाँ पे रिलैक्सेशन है। तो सभी को रिलैक्सेशन डिटेल नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो उसमें मिलेगा। टोटल वैकेंसी अगर देखा जाए तीन कैटेगरी, एक जनरल कैटेगरी, एक फाइनेंस एंड अकाउंट कैटेगरी और एक एस एंड पी कैटेगरी में इन्होंने दिया है। टोटल एसओ के छिहत्तर पद हैं और अगर हम लोग देखें ग्रुप बी में छिहत्तर पद कम नहीं होते और एसओ को देखा जाए तो तीन सौ अड़सठ पद। आपको मैं जानकारी के लिए बता दूं, स्टेट पीसीएस में या फिर यूपीएससी वगैरह में आपके ऐसे तीन सौ, चार सौ, पांच सौ ही पद होते हैं। सेम आपकी वैकेंसी है, लेकिन वहां पे क्या होता है, आपको पहले प्रीलिम्स क्वालिफाई करना होता है, फिर आपको चार जनरल स्टडीज के डिस्क्रिप्टिव में रिटन पेपर देना होता है, फिर आपको क्या होता है दो पेपर ऑप्शनल होता है, कई जगह ऑप्शन हट गया है तो वो भी छह पेपर आपको डिस्क्रिप्टिव देना पड़ता है, और इसके बाद आपको इंटरव्यू देना पड़ता है, तब आपके सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन आप क्या करते हो, क्वालिफाई करते हो। ये लगभग उसी लेवल की जॉब है, सेम सैलरी है, सेम रेपुटेशन है, और आपको केवल ऑब्जेक्टिव बेस्ड पेपर में, सिंगल स्टेज पेपर में, स्टेज इसके तीन है, बट मैं इसे सिंगल स्टेज इसलिए बोल रहा हूं कि आपको जो पेपर देना है जिसमें दिमाग लगाना है वो केवल एक ही स्टेज है, रिटन एग्जाम है। और उसका भी आपको बता दूं कि कैसे आपको करना है। फॉर्म भरने वाले बता दूं कि जो अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस है पांच सौ रुपए, बाकी किसी भी वुमेन हो, S C, S T, P, W B D, ex serviceman, CSIR department candidate, किसी के लिए भी उनकी फीस क्या है, जीरो है। तो आप सभी लोग इसमें आवेदन कर सकते हो, कोई पैसा आपका नहीं लग रहा है। बाकी जो जनरल कैटेगरीज के लिए लग रहा है पाँच सौ, वो भी कोई बहुत ज्यादा मैं नहीं बोलूंगा। अब स्कीम ऑफ द एग्जामिनेशन सबसे ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जब आप किसी का फॉर्म भरने जाते हो तो आपके दिमाग में ये होता है क्या मैं इसकी तैयारी कर पाऊंगा, और अगर तैयारी कर पाऊंगा तो क्या मेरी तैयारी सही दिशा में जा पाएगी, सही दिशा में जाती भी है तो क्या मैं इसमें सिलेक्शन ले पाऊंगा, और सिलेक्शन अगर मैं लेता हूं तो उसके लिए मेरे प्रयास क्या होंगे। ये तमाम चीजें आपके दिमाग में सबसे पहले आ जाती है। फॉर्म भरना, सब जब भी कोई फॉर्म आता है आपके दिमाग में दो ही तीन चीज होती है, क्या मैं एलिजिबल हूं, सबसे पहले आप एलिजिबिलिटी चेक कर दो, फिर आप पैटर्न देखते हो कि क्या मैं इसकी तैयारी कर पाऊंगा, एंड आफ्टर दैट हिम्मत होती है कि हम इसकी तैयारी कर सकते हैं, तब हम कहां से तैयारी कर पाएंगे। तीसरा प्रश्न आपका ये होता है। तीनों प्रश्न को बता रहा हूं। एलिजिबिलिटी मैंने आपको बता दिया, एज आपकी तैंतीस साल मैक्सिमम, और उसके बाद देखा जाए आप जो ग्रेजुएशन आप केवल हो वो हो जाएगा। ग्रेजुएशन और एज, इसके अतिरिक्त आपके पास कुछ भी हो कोई दिक्कत नहीं है, सब में आप एलिजिबल हो। अब इस पे पैटर्न पे एक बार हम लोग ब्रीफ में चर्चा कर लेते हैं। इन्होंने तीन पेपर में डिजाइन किया, paper one, paper two, paper three में। और ये जो पेपर वन है आपका, इसमें केवल और केवल आपका इंग्लिश और जीएस के केवल दो पार्ट है। सबसे अच्छी बात यह इसमें आपको केवल जो सौ क्वेश्चन आपका आएगा स्टेज वन में, इसमें हिस्ट्री और पॉलिटी, ओनली हिस्ट्री पॉलिटी आपका क्या है और करंट अफेयर्स बोल सकते हो जो आप हर जगह पढ़ते हो, वो सौ क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन में, और पचास क्वेश्चन आपका इंग्लिश, और इंग्लिश में भी पचास क्वेश्चन में ऐसा नहीं है आपका कंप्रहेंशन है, बाकी जो जनरल इंग्लिश होता है वो है। तो डेढ़ सौ क्वेश्चन आपका क्या है, पेपर वन है। ये एक सौ बीस मिनट का दो घंटे का होगा, और ये भी आपका क्या होगा, मार्क्स इसका इवेल्युएट किया जाएगा, फाइनल मेरिट में ये कंसीडर किया जाएगा, केवल क्वालिफाइंग नहीं है। पेपर वन और पेपर टू ज्यादा चांस है कि एक दिन में हो, लेकिन इन्होंने लिख रखा है कि ये CSIR के में डिपेंड करता है कि वो एक दिन में करते हैं या एक ऐसे अनदर डे में करते हैं, दूसरे दिन या तीसरे दिन या तीन चार दिन का गैप लेते हैं, बट ज्यादा गैप नहीं होगा। आपको मान के चलना है कि paper one paper two same day होने वाला है, ज्यादा से ज्यादा एक दिन का गैप होगा, मतलब एक दिन आपका पेपर वन तो अगले दिन आपका पेपर टू, इससे ज्यादा केस नहीं बनेगा। पेपर टू में आपके दो सौ क्वेश्चन होंगे और ये ढाई घंटे का पेपर होगा। इसमें अच्छी बात है, इसमें आपका मैथ्स पूछ रहा है, रीजनिंग पूछ रहा है, कंप्यूटर पूछ रहा है, साइंस पूछ रहा है। इसके अतिरिक्त आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे जहां पे थोड़ा बहुत जीएस के पार्ट पूछ रहा है, और फिर आपका एक अलग से टॉपिक है एथिक्स इंटीग्रिटी। ये मैं आपको समझाता हूं, बहुत आसान टॉपिक है, बहुत आराम से कर सकते हो। यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्टिव लिखने वाला नहीं, लिखने वाले में समस्या होती है।
ऑब्जेक्टिव में ये ऐसा पेपर है जिसे आप बिना पढ़े भी 25 में से आप 10-12 क्वेश्चन सही कर सकते हो। हकीकत बता रहा हूं मैं, जो आपको आगे मैं बताने वाला हूं एथिक्स इंटीग्रिटी, जो बच्चे घबराते हैं उसको मैं पहले बता दूं, डिटेलिंग में आपको बाद में करूंगा। पेपर थ्री जो क्या होगा, ये इसमें गैप मिलके होगा। पेपर वन पेपर टू सबसे पहले हो जाएगा, इसके भी आंसर किया जाएगी, इसके भी यहाँ पर रिजल्ट होगा, एक मेरिट बनेगा, एक मेरिट बनेगा। या ऐसे भी कर सकते हैं कि मिनिमम कट ऑफ रख दें, मेरिट ना बनाए, कि अगर आप इतना नंबर ले आते हो, क्योंकि उन्होंने नोटिफिकेशन में ऐसा कह रखा है, एक मिनिमम कट ऑफ ले आते हो तो आप सभी लोग पेपर थ्री के लिए एलिजिबल हो, जो भी वहां पे मिनिमम कट ऑफ ले आते हैं उनकी बात कर रहे हैं। तो अगर आप ऐसा करते हो तो पेपर थ्री में जिसमें आपको डिस्क्रिप्टिव पेपर है, और अच्छी बात है कि आप इसे इंग्लिश और हिंदी दोनों में दे सकते हो। जैसे इसमें एस्से आएगा तो आप एस्से इंग्लिश में या निबंध हिंदी में भी लिख सकते हो। आप प्रिसाइज एंड लेटर राइटिंग, जो आप पत्र लेखन, पत्र की तैयारी कर रहे हो ना, खासकर एपीएस वाले बच्चे, आरओ आरओ वाले बच्चे, आप पत्र लेखन यहाँ पे पूछा जाएगा वो आप कर सकते हो। तो ये आपका केवल निबंध और पत्र लेखन जो आप ऑलरेडी तैयारी कर रहे हो, करते हो, और कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है। ये भी आपका दो घंटे का पेपर होगा, 150 नंबर का होगा, और फाइनल मेरिट आपकी ये तीनों तो होंगी, 150, 150 आपका 300, 200, 500। अब अगर आप एएसओ की तैयारी कर रहे हो, ध्यान देना, अगर आप एएसओ की तैयारी कर रहे हो तो आपके इस 500 के अतिरिक्त एक सीपीटी करवाया जाएगा, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, कंप्यूटर पे जैसे एक्सेल इन सब पे करवाया जाएगा, क्वेश्चंस होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप केस ज्यादा है, हो सकता है आपका प्रैक्टिकल बेस करवाए, तो आपने सीपीटी की तैयारी हर जगह की हो। मुझे पता है कि आपको हम लोग ने खुद बहुत अच्छे से पढ़ा है सीपीटी की तैयारी, एक नहीं अनेक बैचों में तैयारी करवाए हैं, इसके बाद भी हम लोग फिर से मदद करेंगे, ये क्वालिफाइंग होगा। और अगर आप एसओ की तैयारी कर रहे हो तो एसओ वाले बच्चे के लिए क्या होगा, क्योंकि ये गेस्टेड ऑफिसर की जॉब है तो 500 तो ये होगा ही, प्लस 100 नंबर का क्या होगा, इंटरव्यू होगा। ध्यान देना, 100 नंबर का इंटरव्यू होगा। यहाँ पे इंटरव्यू नहीं है, यहाँ पे 100 नंबर का इंटरव्यू है। जाहिर सी बात है यार, आप अधिकारी रैंक पे बनने जा रहे हो, गेस्टेड ऑफिसर बनने जा रहे हो, तो इंटरव्यू तो आपको देना ही पड़ेगा। दैट्स इट. तो आपका ये पेपर हो जाएगा 600 नंबर का में आपका मार्क्स इवैल्यूएट होगा, और यहाँ पे आपका 500 नंबर में मार्क्स इवैल्यूएट होगा। ये आपको समझने में समझना चाहिए। यहाँ पे वही चीज लिखा है, तो तीन पेपर आपको होना चाहिए, ठीक है। ये सारे पोस्ट के लिए उन्हें <coughs> सारी जानकारी इसमें जो मैंने आपको बताया है वही लिखा है। अब आप एक बार देख लो, जैसे जनरल अवेयरनेस पेपर वन में आपसे क्या क्या पूछ रहा है, एक तो आपसे जनरल अवेयरनेस पूछ रहा है, दूसरा इंग्लिश। तो जनरल अवेयरनेस में आपका केवल हिस्ट्री, और हिस्ट्री में केवल इंडियन हिस्ट्री है, ध्यान देना, वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं है। आप जब यूपीएससी वगैरह की तैयारी करते हो तो आपको वहां पे वर्ल्ड हिस्ट्री वगैरह भी तैयारी करनी पड़ती है, बट आप यहाँ पे क्या है, यहाँ पे केवल और केवल आपको इंडियन हिस्ट्री देना है। साथ में polity, constitution of India, polity, governance, governance and social justice, ये दो टॉपिक आपकी एक्स्ट्रा है, बट आपके जो क्वेश्चंस होंगे वो जनरली जो जनरल पॉलिटी पढ़ते हो उसी से संबंधित होते हैं, क्योंकि आप सिलेबस किसी भी एग्जाम का जो सिविल सर्विसेज टाइप में होते हैं आप देखोगे तो सिलेबस लंबा चौड़ा होता है, बट जो क्वेश्चंस होते हैं वो लगभग सिमिलर टाइप होते हैं, वो कोई बहुत ऐसा पेचीदा नहीं होते।
उसके बाद करंट अफेयर्स तो आप सारे एग्जाम की तैयारी करते हो। तो ये बहुत अच्छी बात है कि जीएस में आपको केवल दो सब्जेक्ट पढ़ना है, एक हिस्ट्री और पॉलिटी, क्योंकि करंट तो आप हर जगह पढ़ते हो, उसको मैं कंसीडर नहीं कर रहा हूं। तो दो सब्जेक्ट केवल जीएस का पढ़ना है। उसके बाद आपको क्या पढ़ना है, केवल इंग्लिश पढ़ना है, केवल इंग्लिश पढ़ना है। और इसमें सर्वेश सर अगर आपको पढ़ा रहे हैं इतना बेहतरीन, ऑलरेडी सेलेक्टेड है दो दो तीन तीन जगह, उसके बाद भी आपको इतनी बेहतरीन इंग्लिश पढ़ाते हैं कि एक बच्चा आके कहता है कि सर मैंने इंग्लिश कभी नहीं सीखा था, मुझे बहुत डर लगता था और उसके बावजूद भी मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी हो गई है। हिस्ट्री आपको फहीम सर कितनी जगह पे वो सिलेक्टेड है, कितने मेंस लिखे हैं वो आपको कवर कराएंगे। रमन सर बहुत डीप नॉलेज के साथ आपको पॉलिटी कवर कराएंगे और करंट अफेयर्स हम आपको पूरा बताएंगे किस प्रकार से आपको तैयार करना है। तो ऐसे आपको पेपर वन तैयार हो जाएगा। दूसरे पे आए, जब हम पेपर टू पे आते हैं तो पेपर टू में अगर बात किया जाए तो यहाँ पे आपको एक से एक महारत फैकल्टी मिलने वाले हैं। मैं आपको बता दूं कि मैथ्स आपको मैं खुद पढ़ाने वाला हूं और इस बात की गारंटी लेता हूं कि इस 25 में 25 आपको आएंगे। ऐसे ही रीजनिंग आपको आशीष सर पढ़ाएंगे, ये भी 25 में 25 आप गारंटीड रख लो कि इसमें आपका एक भी अंक जाने नहीं दूंगा। जनरल साइंस आपको नवीन सर कवर कराएंगे, बहुत बेहतरीन, बहुत उम्दा बाइलिंगुअल क्लास, बहुत बेहतरीन पढ़ा पढ़ा के पढ़ाएंगे आपको इसमें। और यहाँ पे इस 25 में भी मैक्सिमम आपको यहाँ पे अंक अर्जित करना है। उसके बाद आता है economic, social development, general issues, environment, ecology, biodiversity, climate change. यहाँ पे इकोनॉमिक्स केवल नहीं है, इस 25 क्वेश्चन में आपको एनवायरमेंट, इकोलॉजी, इकोनॉमिक्स तीनों पोर्शन को पढ़ना है। तो इकोनॉमिक्स के 5-6 क्वेश्चन, उसके बाद लगभग 20 क्वेश्चन एनवायरमेंट, इकोलॉजी। तो ये आपको ज्योग्राफी के साथ वाले ही जब आप फाइनेंशियल पढ़ाएंगे तो आपको वहां पे बहुत बेहतरीन तरीके से कवर करवाएंगे। इथिक्स, अब बच्चे डरते कहां पे, हम इसकी बात कर लें, वो तो कॉमन चीज है। ये तीन पे डरते हैं, ethics, integrity, aptitude, decision making and problem solving, management principle and practices. अब मैं बताऊं कि यहां पे जब आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है तब आपको ये पेपर थोड़ा क्या लगता है, टफ लगता है। लेकिन इतना मैं आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए बता दूं कि अगर कोई यूपीएससी क्रैक करता है, स्टेट पीसीएस क्रैक करता है, तो उसके पास एक पेपर फोर होता है जिसमें एथिक्स इंटीग्रिटी होता है और इसी के बदौलत वो क्रैक करता है। कहने का मतलब ये कि ये ऐसा पार्ट है जिसके बदौलत आप सिलेक्शन लेते हो, आपका सिलेक्शन रोकता नहीं है। अगर ये सिलेबस में डाला गया है इसका मतलब कि आपके सिलेक्शन के चांस को बढ़ाया गया। आपको चाहिए क्या तरीका चाहिए, आपको चाहिए क्या, ये पता होना चाहिए कि किस क्वेश्चन को किस प्रकार से करेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि ये एमसीक्यू टाइप में होगा, तो जब एडमिनिस्ट्रेटिव से संबंधित, जब एथिक्स से संबंधित जब क्वेश्चंस क्या होते हैं एप्टीट्यूड लेवल के होते हैं, तो आप सारे ऑप्शन को एलिमिनेट करके लगा सकते हो। यकीन मानिए इसके क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि आप केवल क्वेश्चन को देखोगे और विकल्पों को एलिमिनेट कर लोगे। मतलब मैं आपको एक जनरल इंट्रोडक्शन इस सब्जेक्ट का दे दूं और मैं आपको केवल एक कीवर्ड दे दूं, ये कीवर्ड पहचान के आपको लगा के आना है। यकीन मानो इस 75 में से कम से कम 40 प्लस स्कोर आप कर लोगे बिना इस सब्जेक्ट की तैयारी किए। क्यों? क्योंकि जो प्रॉब्लम सॉल्विंग है वो बेसिक रीजनिंग ही होती है और डिसीजन मेकिंग होती है सिचुएशन बेस्ड, कि आप एक अधिकारी हो, आपके सामने ऐसा सिचुएशन आ गया तो आप किस प्रकार का डिसीजन लोगे। एक ऑप्टिमम की सिचुएशन पे आप ऐसा वर्क करोगे तो आप इसके इस पार्ट के हमेशा क्वेश्चन करेक्ट करोगे, बहुत आसान है। ऐसे ही मैनेजमेंट प्रिंसिपल एंड प्रैक्टिसेस, आप लोग जैसे ईएमआरएस में हॉस्टल वार्डन में तैयारी की ना, एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड में आपको खुद ही पढ़ाया हूं, इन्वेंट्री मैनेजमेंट हुआ, यहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन हुआ कि जॉब कैसे बनाओगे, कैसे आप रिक्रूट करोगे, बहुत बेसिक चीज जो मतलब एक ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट जो एचआर डिपार्टमेंट होता है सारे ऑर्गेनाइजेशन का, वो एचआर वाला पार्ट आपको एक बेसिक समझ है मैनेजमेंट की, तो आप ये कर लोगे। और मुझे लगता है कि आप अभ्यर्थी जीवन जो होता है आपको सारे मैनेजमेंट सिखा देता है। अगर आपको एक सही गाइड कर दिया, सही गाइडेंस दे दिया जाए तो आप एकेडमिक में भी बहुत अच्छे से, आप एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे भी बहुत अच्छे से मैनेजमेंट कर लोगे। तो ये पार्ट ये पार्ट आपकी स्कोरिंग पार्ट है। एथिक्स, इंटीग्रिटी और एप्टीट्यूड बहुत आसान पार्ट है। आप किस प्रकार से अपने भावनाओं को कंट्रोल करके एक प्रैक्टिकल डिसीजन लेते हो उस पे बेसिस होता है ये चैप्टर। तो बहुत आसान है ये पार्ट, बहुत आसान। ये 75 जो आपका है ना, इस 75 में से आप 65 से 70 स्कोर करने वाला सब्जेक्ट है, यकीन मानिए। यहाँ पे फिर भी कम हो जाएगा, आपको पढ़ना ज्यादा पड़ेगा, हो सकता है एक दो नंबर कम हो जाए, बट यहाँ पे मेहनत कम है और आपके अंक ज्यादा हैं, तो ये पोर्शन आपके लिए बहुत अच्छा है। लेकिन गाइडेंस अच्छी होनी चाहिए, आपकी फैकल्टीज अच्छी होनी चाहिए, रिसोर्स जो आपको मिले वो अच्छा होना चाहिए। और इसकी गारंटी लेता हूं मैं, मैं यानी कि Pariksha Plus. तो Pariksha Plus इस बात की गारंटी लेता है कि इस पार्ट को किसी भी संस्था, किसी भी किताब, किसी भी देश दुनिया में बेस्ट जो कंटेंट दे सकता हूं वो मैं आपको पूरा प्रयास करूंगा, एक एक चीज, एक एक बहुत बेहतरीन तरीके से आपको ये प्रोवाइड करने वाला हूं। लास्ट बट not least आपका एक चैप्टर है नेशनल ज्योग्राफी, ये केवल इंडियन ज्योग्राफी है। तो आप अगर इसके सिलेबस को इन शॉर्ट में देखूं तो जो आपका जीएस है, जीएस जो आपका है वो इजी लेवल का आएगा, क्योंकि यहाँ पे केवल हिस्ट्री, वो भी इंडियन लेवल, इंडियन हिस्ट्री आएगी। ऐसे ज्योग्राफी, ऐसे ही आपकी क्या है ज्योग्राफी, ज्योग्राफी भी जो आपकी आएगी वो केवल इंडियन ज्योग्राफी आएगी, ये केवल इंडियन पूछा जाएगा। पॉलिटी और उसके बाद आपका क्या है environment ecology, environment plus ecology plus आपका इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स ये आपका पार्ट मिला के हिस्ट्री में ये, मतलब ये है जीएस। इसके अतिरिक्त तो आप किसी साइंस हो गया, साइंस हो गया, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, ये पार्ट पढ़ते हो और इसके अतिरिक्त आप एक अलग से पढ़ोगे इंग्लिश। तो ये अगर इतना पार्ट आप करते हो, इन सबको सपोर्ट करने वाला विषय आपका क्या है, एथिक्स है, एथिक्स एंड इंटीग्रिटी हो गया, प्रॉब्लम सॉल्विंग डिसीजन मेकिंग हो गया, और उसके बाद मैनेजमेंट हो गया। ये इतना आपको पूरा करिकुलम में पढ़ना है। आप ये हर जगह पढ़ते हो, ये हर जगह पढ़ते हो, ये हर जगह पढ़ते हो, आपको ये केवल पढ़ना है। तो ये सारी ही चीजें अगर देखा जाए तो सिलेबस आपका वास्ट है बट इजी है, क्योंकि फ्रैक्शन में तोड़ दिया, आपको पता है कहां से कितने क्वेश्चन होंगे, एक रणनीति बहुत अच्छे से बन सकती है। तो मेरा सजेशन है कि आपको इस वैकेंसी की तैयारी करनी चाहिए। पेपर थ्री आपका क्या है, पेपर थ्री आपका इंग्लिश और हिंदी दोनों, सबसे अच्छी बात है, केवल इंग्लिश माध्यम नहीं हिंदी माध्यम के लिए भी बराबर, पूरा पेपर बाइलिंगुअल होगा। ऊपर भी जो स्टेज वन स्टेज टू पूरा बाइलिंगुअल है, और ऐसे ही आपका ये जो डिस्क्रिप्टिव है ये भी बाइलिंगुअल है, मतलब आप निबंध लिख सकते हो हिंदी में, आप प्रिसाइज राइटिंग लिख सकते हो हिंदी में, आप पत्र लेखन आप हिंदी में कर सकते हो और आप इंग्लिश में भी कर सकते हो। तो दोनों ही वे में पेपर थ्री की तैयारी कर सकते हो। सौ नंबर आपका निबंध होगा, तीस नंबर आपका प्रिसाइज राइटिंग होगा और बीस नंबर आपका पत्र लेखन है, जिसमें आप लोग महारत हासिल कर ही लिए, और नहीं जो किए होंगे बच्चे उसके लिए तो मैं हूं ना, Pariksha Plus आपके साथ है, वो आपको पूरा करवा देगा। तो मुझे पता है अभी अगर अभी बोलोगे सबसे पहला चांस कि हाँ सर मैं जुड़ना चाहता हूं, तुरंत दिमाग में आता नहीं सर आपने गाइड बहुत अच्छा किया, अब मैं इससे जुड़ना चाहता हूं, लेकिन एक सबसे बड़ी बात आती है कि हमारे जेब में सर पैसे नहीं है, मैं उसके लिए क्या करूं। तो उसके लिए परेशान मत होइए, टीम Pariksha Plus आपके लिए हमेशा मिनिमम फीस में काम करती आई है और इस बैच में भी मिनिमम फीस में काम करेगी। तो ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं, मैं आपको एक जनरल आइडिया दे देता हूं। किसी भी इंस्टीट्यूट की जो फीस होगी वो फाइव थाउजेंड से कम नहीं होगी एनी हाउ, क्योंकि इसमें बारह से पंद्रह फैकल्टीज लगेंगे, बारह से पंद्रह। अभी सबसे बड़ा चैलेंज है कि फरवरी में आपको करना है तो चार सौ से पाँच सौ घंटा मिनिमम आपको क्लास देनी पड़ेगी, और आपको फरवरी में पेपर चार सौ पाँच सौ घंटा अगर कवर करवाना है तो एक बहुत बड़ा चैलेंज है। सो नोट, कोई ऐसे टीम नहीं है जो चार पांच हजार से इसमें कम फीस रखे, बट मैं ये आपके ऊपर छोड़ता हूं, ना पांच हजार ना चार हजार ना छह हजार। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि Pariksha Plus से आप कितनी फीस की उम्मीद करते हो, और मैं चाहूंगा कि हर बच्चा हर बच्चा ये कमेंट करे और बताओ कि कितनी, क्या फीस आपके लिए रख दी जाए, क्या आप लोग एक टीम के एक बियर कर लोगे, और कितने बच्चे फॉर्म कर रहे हो, कितने लोग तैयारी करो। अभी मुझे कमेंट बताओ, हाँ सर मैं तैयारी कर रहा हूँ, और कितने बच्चे चाह रहे हो कि हाँ सर Pariksha Plus से मैं कोर्स चाह रहा हूँ। तो जल्दी से बताइए, कोर्स इसका आएगा, मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। कोर्स आप कहां से ज्वाइन कर सकते हो, Pariksha Plus app Google Play Store से डाउनलोड कर लो। मैं इतना आपको एश्योर करा रहा हूं कि ये वैकेंसी चार्ज एक बड़े से बड़ा टास्क भी टीम Pariksha Plus आपके लिए पूरी की है, एक बहुत बेहतरीन कंटेंट आपको दी है, बहुत ही डिसिप्लिन्ड टीचर के साथ, बहुत ही एथिकल टीचर के साथ आपको सारी चीजें प्रोवाइड किया गया है। हर फैकल्टी यहाँ पे कहीं ना कहीं सिलेक्टेड होता है, कहीं ना कहीं से आया हुआ होता है, एक ऊंची जगह से एक अच्छी नॉलेज के साथ आपके सामने होता है, और वो वो जो गुणवत्ता मैं आपको देने वाला हूं एक बहुत मिनिमम फीस में, लेकिन बिना आपके भरोसे और बिना आपके ट्रस्ट और बिना आपके साथ के नहीं कर सकता हूं। तो ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है कि आप में से कितने लोग चाह रहे हो कि Pariksha Plus के लिए कोर्स लेके आए और कोर्स लाए, तो क्या फीस रखी जाए आप मुझे बता दो, एक ऑप्टिमम फीस। अब कोई हंसी मजाक मत करना सर, निन्यानवे सौ रुपए, दो सौ रुपए, पांच सौ रुपए, हजार रुपए। ये बहुत मिनिमम होगा, पांच सौ, सात सौ, आठ सौ वाला बैच यहाँ पर नहीं चल पाएगा, बट एक ऑप्टिमम जो आप बोल दोगे मैं आपको निराश नहीं करूंगा, आपके ही मैं डिसीजन पे इस बैच का फीस रख दूंगा। तो उम्मीद है कि आप लोग मुझे बताओगे। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार। लेकिन इसकी तैयारी बहुत बेहतरीन तरीके से मैं आपको करवाने वाला हूं, बिल्कुल आपको चिंता नहीं करना है। फिर मिलेंगे, धन्यवाद सभी का।